Hey guys, welcome to my channel Smiley Sonam again. So, आज का जो मेरा वीडियो है, वो बहुत ही जादा लोगों ने में जो पुछा भी है and बहुत ही जादा इंपोर्टन भी है. So, आप लोगों को make sure करना है कि आप मेरी पूरी वीडियो अच्छे से दे के छोटा सा वीडियो गनाया है मैंने. तो ये वीडियो नहीं प्रेगनेंसी रिलेटेड है जहाँ पर पोस्ट प्रेगनेंसी जो हमारी डिलिवरी के बाद जो 40 डेज होता है उसमें आपको क्या करना चाहिए एक डीटॉक्स ड्रिंक होता है जो की होता है जो कि होता है जवाइन और सोफ का पानी अभी से कैसे खाना है कैसे कंजीं करना है वो मैंने अपने वीडियो में बढ़ाए अप मेरे चानल पर फर्स ताइम आया तो दो फोगेट तो सब्सक्राइब माई चानल इस इस मेरे डिटॉक्स ड्रिंक है वो है अजवाइन और सोप का पानी इसमें मैंने और क्या मिक्स किया है वो भी मैं अगर आप गूगल में सेर्च करते हो कहीं पर भी आप सीज़ कि आपके घर में जो मौ आपके घर में जो दादादी नाना नाने अपने मो म करते हैं वो अपो क्लिर्ली शेट करते है एस पानी को क ghetto पीना बोहत ही जाधा कंपल सरी होता है इसे पीने से हमारे delivery में जो back pain होता है वो control में आता है हमारे कमपल सरी है 99% जो normal delivery वाले होते उनको constipation का problem होता ही है पेट में problem होती ही है तो इस पानी को पीने से आपको ये तकलीव भी नहीं होती है breastfeeding के लिए आपका बहुत अच्छा है आपकी breastfeeding अच्छे से होती है मदद करता है साथी साथ ये आपके बच्चे के health के लिए भी बहुत अच्छा रहता है बच्चे को gas नहीं होता है पेट में तकलीप नहीं होती है कि कभी-कभी हम कुछ उल्टी-सीदी चीजे खा लेते हैं हमें पता नहीं होता है शुरू-शुरू में तो कुछ पता नहीं होता है तो ये सारी चीजे का भी आपको ध्यान देना होता तो जब या जवाई वाटर आप पीते हो तो आपके बच्चे को gas प्रॉब्लम भी नहीं होता है तो इसी तरह से इस वीडियो को आपको इसी लिए मैंने कहां शेयर करने के लिए क्लिए क्योंकि मैंने काफी जो फीमेल से आज की तारिक में उनको नहीं पता है इस चीज के बारे में और वो कंज जाते हैं तो इसी लिए भी कहा जाता है कि इस ड्रिंक को जरूर पीए ताके आपका वेड भी कंट्रोल में रहे और साथी साथ आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो वो देख लीजी दो अलग अलग तरीकों में बनाया है पहले सबसे पहले मैं इस तरह से ड्रेंक बना के पी लेती हैं तो इससे क्या होता है अजवाइन और सोफ अगर आप डिरेक्ली मुह में डालो गया और चबाते हो तो तो तीखा लगता है आग से पानी आजाता है एक से दो बार आपको बाइप मारना है और उसके बाद आपको डिरेक्ली पानी वाटर कंजूम करना है तो डिरे बेनेफिट्स अलग तरीके से आते हैं तो भी ज़रूर देखेगा और साथी साथ बेनेफिट भी ज़रूर पढ़िएगा तो सबसे पहले आपको पान हीट करना है जैसे कि दावा लेना है उसमें थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा सौफ डाल दीजे उसे अची तरह से रोस कर दीजेगा एट लीस्ट दो मिनिट के लिए या फिर जैसा आपको चाहिए उससाब से अभी जो फ्लेम आती है जो द जो होता है उसके बेनेफिट्स पर लीजेगा वह आपको आइड करना है इसे अच्छी तरह से आपको बॉइल करना है पानी कम से कम आदा हो जाना चाहिए फिर उसको अच्छी तरह से ग्लास में ट्रेन कर दीजे और यह आपर डीटॉक्स ड्रिंक रेडी हो जाता है इस पाइन और सोफ जैसे कि आपको पता है आपकी डाइशिंग के लिए अच्छा है वह अगर आप कंटीनु रखना चाहते हो तो डेली आप कंटीनु भी रख सकते हैं आप लोग ने देख लिया है प्रोसीजर के मैंने किस तरह से वाटर बनाया है इसके प्रेगनेंसी कोई भी सवाल करना है आपको कोई क्वेशन से आपको कुछ नहीं समझ आ रहा है आपको पूछना है तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और यल्स आप मुझे डीम कर सकते हैं मेरे इंस्ट्रग्राम आइडी पर जाएंगे तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर शेर करेंगे और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा तो थैंक यू सो मुझ फूर वाचिए वीडियो और इस वीडियो बागाई